दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए JMD news चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आप देख पाएं लेटेस्ट न्यूज़ वीडियो सबसे पहले।
दोस्तों 21 सितंबर 2017 गुरुवार से नवरात्रि शुरू हो रही है। नवरात्रि पर देवी पूजन और नौ दिन के व्रत का बहुत महत्व है। माँ दुर्गा के नौ रूपों की आराधना का पर्व शुरू हो रहा है। इन नौ दिनों में व्रत रखने वालों के लिए कुछ नियम होते हैं। ऐसे कुछ काम होते हैं जो इन नवरात्रों में नहीं करने होते हैं। यदि ऐसे काम आप नवरात्रों में करते हैं तो माता रानी आपसे नाराज हो जाएगी और आप पर से अपनी कृपा दृष्टि हटा लेगी। नवरात्रि के व्रत में इन बातों का खास ख्याल रखना चाहिए। तो दोस्तों, मैं हूं भरत सिंह और आप देख रहे हैं JMD News. दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे वो कौन से काम हैं जो हमें नवरात्रि में नहीं करने चाहिए। नवरात्रि में नौ दिन का व्रत रखने वालों को दाढ़ी मूछ और बाल नहीं कटवाने चाहिए। इस दौरान बच्चों का मुंडन करवाना शुभ होता है। नौ दिनों तक नाखून भी नहीं काटने चाहिए। अगर आप नवरात्रि में कलश स्थापना कर रहे हैं, माता की चौकी का आयोजन कर रहे हैं या फिर अखंड जोत जला रहे हैं तो इन दिनों पर आपको घर खाली छोड़कर नहीं जाना चाहिए। नवरात्रि के दौरान आपको प्याज, लहसुन और नॉन वेज बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। इन नौ दिनों में आपको काले कपड़े भी नहीं पहनने चाहिए। व्रत रखने वाले लोगों को बेल्ट, चप्पल, जूते, बैग जैसी चमड़े की चीजों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। व्रत रखने वालों को नौ दिनों तक नींबू नहीं काटना चाहिए। व्रत में नौ दिनों तक खाने में अनाज और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। खाने में कुट्टू का आटा, समारी के चावल, सिंघाड़े का आटा, साबूदाना, सेंधा नमक, फल, आलू, मेवे, मूंगफली खा सकते हैं। विष्णु पुराण के अनुसार नवरात्रि व्रत के समय दिन में सोने, तंबाकू चबाने और शारीरिक संबंध बनाने से भी व्रत का फल नहीं मिलता है। तो दोस्तों, यदि आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें।